हेलो माई अल वीवर्स एन अल सब्काइबर तो एक नहीं वीडियो तो 19 इंटू 20 19 इंटू 20 का हाउस बीलिंग प्लान ठीक है तो आप प्लान को ध्यान साथ देखिए 2BH के प्लान इसमें है 380 स्कर्फिट तो 380 स्कर्फिट में हम 2BH के हाउस बीलिंग प्लान इसके साथ टॉयलेट और बात एक कीचेन और आउट साइड से हमने रखा एक स्टेयर तो स्टेयर जो ऑप्शन वो ऑप्शनल है जिसको चाहिए था उसने बोला था अगर पॉपसिबल है तो स्टेयर को बाहर रखने के लिए ठीक है इसलिए मैंन यह जो प्लान है इसका स्टेयर पोजिशन बाहर रखा है तो चलिए वीडियो आपके साथ स्टेयर करते है और नया वीडियो देखिए अच्छा लगा तो जिरूर लाइक कर देना है चलिए स्टार्ट करते है हम यहाँ पर 19 बाई 20 का प्लान ड्रॉ करते ठीक है पहले जो है 19 फिट हम यहाँ पर इधर ड्रॉ करेंगे और जो 20 है हम यह जो डायरेक्शन है इस डायरेक्शन में ड्रॉ करेंगे ठीक है तो 19 बाई 20 का हुआ 380 स्क्वार फिट का है ठीक है तो 380 स्क्वार फिट में हम दो बेडरूम रखा है और क्या रखा है इसके साथ दो बेडरूम के साथ हमने रखा है टॉइलेट और इसके साथ हमने कीचेन और भी जो है हमने बहुत कुछ उज़वापर रखा है तो चलिए आपके साथ स्यार करते हैं तो हम करेंगे स्यार देखिए यहाँ पर सिंगल लाइन है डायाग्रम जो आपने देखा है ठीक ही देखा है आपने हमने सिंगल लाइन डायाग्रम पहले क्या है उसके बाद हम उसका देखिए तो उसके बाद हम क्या करेंगे इधर से लेकर आएंगे इधर तक हमने यह पर जो एक एक रखा है डोर इधर तक आएगा ठीक है इसके बाद हम इधर लखा है एक लाइन और इधर हमने रखा है चो हमने पहले प्ललागा तहा आपके साथ शेर क्या था आउट साईट का इंहां हमने जो सिरिया है उसको रखा है चलिए डिटल्स शेर करते हैं अपके साथ थो रासा बढ़ा कर देते हैं तो देखिए दूस्तो यह आपका प्लान का डायग्राम है चलिए आपके साथ share करते हैं जो हमारा wall और window, door window ठीक है चलिए उसका भी share करते हैं तो दोस्तों उसके बाद हम क्या करेंगे आपका जो है 19 feet और 20 feet हम आपको इधार दिखाएंगे ठीक है तो 19,20 तो आपको मिल गया है उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर जो है ventilation है दो यहाँ पर window ठीक है यहाँ पर window यहाँ पर भी window यहाँ पर window यहाँ पर एक window ठीक है देखें उसके बाद हम क्या करते हैं जहाँ पर हमारा door वह marking करते हैं पहले तो आपको door का भी कहाँ पर डोड है इसका भी समझ में आ जाएगा ये ठीक है तो चलिए डोड कौन सी डाइरेक्शन में डोड ओपेन होगा यही यहाँ पर दिखाया है हमने इसका मतलब है डाइरेक्शन ठीक है डाइरेक्शन इस डाइरेक्शन में ये ओपेन होगा चलिए नेक्स्ट जो हम यहाँ पर पहले स्टार्ट से हम क्या करेंगे कीचेन कीचेन जो हमने यहाँ पर दिखा ए जो लेंथ डाइरेक्शन तो 6 feet 6 inch by 5 feet 5 inch तो डाइरेक्शन हमने दिखाए यहाँ तो इधर हमने रखा एक small bedroom क्योंकि इसका size थोड़ा छोटा है तो कितना है तो देखे इधर जो डाइरेक्शन है 8 feet 9 inch और इधर का जो डाइरेक्शन है 8 feet 5 inch ओके इसके बाद हम इसके साथ रखा है एक बाद एन लेट्रिन छोटा सा है 4 feet 4 inch और इधर 4 feet 6 inch ओके इधर भी 4 feet 6 inch और इधर 4 feet का एक टोईलेट ओके नेक्स्ट हमने यहाँ पर और एक bedroom पोवाइट किया bedroom तो उसका size हमने रखा है इधर जो डाइरेक्शन है 9 feet थोड़ा सा बड़ा कर दिया इससे और इधर हमने रखा है 10 feet ओके तो यह हो गया हमारा next जो पाट है यहाँ पर हमने क्या रखा है यहाँ पर डाइनिंग और ट्रॉइंग तो इसका जो size हमने क्या है इसका size देखे 11 feet 3 inch तो direction इधर है और इधर जो है 8 feet 9 inch ठीक है और इधर जो हमने stair का पाट रखा है तो इधर आके आप अगर उपर आएंगे तो इधर से आप घर के अंदर जा सकते ठीक है यही है आसका प्लान तो इसमें हम आपके साथ और भी एक चीज़ शेयर करेंगे column position ठीक है column आप जो कोना है यहाँ पर जो corner position है यहाँ पर आप column पोवैट कर सकते ठीक है corner position में पहले कर लिजिए corner position को उसके बाद हम दिखाएंगे देखिए ए जो corner तो आपको पोवैट करना ही पड़ेगा इसके बाद आपको जो joint है इधर और इधर भी एक column पोवैट करना पड़ेगा ठीक है तो इधर भी एक column आपको पोवैट करना पड़ेगा इधा तीन अगर तीन इधार भी एक कलमा पुभाइट कर दीजे क्योंकि ज्यादा जॉइन्ट आ रहा है यह आपर ठीक है कलम का और इधार आपका एक पुभाइट करना पड़ेगा नेक्स्ट इहाँ पर जो डिस्टेंड से आप 5 फिट तो आप एक काम किजिए इधार एक कॉलम पुभाइट कर दीजे तो आपका अच्छा होगा बिल्लिंग के लिए मुझे लगता है इस टाइप का कॉलम इधार पुभाइट करना चाहिए तो इधार तो एक मिस्टेक हो गया कॉलम इधार जो सेंटर है इधार तक आप आईए इधार पुभाइट कर दीजे टीए तो ए जो डायरेक्शन है देख रहा है प्लान का हमने साउथ फेसिंग का प्लान रखा है यहाँ पर साउथ ओके साउथ फेस का फ्लान रखा है तो फ्लान अच्छे लगए तो ज़रूर लाइक कर देना फेंड के साथ सेयर कर देना दोस्तों चलिए वीडियो भी पर खदम करते